आवाज विशेष कार्यक्रम में आपका स्वागत है और विशेष में इस समय हमारे साथ हैं Dr.Suresh Khairnar सर। हम इस बात को समझना चाह रहे हैं कि फैक्ट्स फाइंडिंग तो आपने भी 2002 के दंगों का किया है, जो कुछ गुजरात में घटित हुआ उस वक्त के सारे रिपोर्ट्स देश के लिए कोई नए नहीं हैं, लेकिन बीबीसी ने इस वक्त जो डॉक्यूमेंट्री दी उस डॉक्यूमेंट्री को भारत ने बैन कर दिया।
जी। बिल्कुल।
ये एक घटना। दूसरी घटना इसी के साथ जुड़कर आती है, हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आ जाती है और हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को आ, किसी तरह का कोई बस डिस्कशन हमारी संसद में ना होना, आ, ये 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 जो चीज़ें हैं, इन चीज़ों को एक आ, समाजवादी कार्यकर्ता, एक धर्मनिरपेक्ष कार्यकर्ता, इस दृष्टि में आप कैसे देखते हैं इन चीज़ों को?
मैं ऑन कैमरा कहना चाहूँगा, छप्पन इंच छाती नाम का जुमला उन्होंने खुद कॉइन किया है, जो कि उनकी और मेरी बनियान एक ही साइज़ की, चौवालीस, कोई दो राय नहीं।
जी। हम्म, हम्म।
वो मेरे से दो तीन साल बड़े हैं, हाइट में भी हम लगभग एक जैसे हैं और शरीर की साइज़ भी हमारी और वजन भी करेंगे, वजन के कांटे पे तो कोई अलग से आने वाला नहीं। तो जब मेरे को खुद को चौवालीस की बनियान लेनी पड़ती है तो वो छप्पन इंच कहाँ से हो गए? एक। और छप्पन इंच छाती पहली बार थरथरा रही है। पहली बार छप्पन इंच छाती इतिहास के क्रम में आज आठ से नौ साल होने जा रहे हैं आने वाले मई में। नरेंद्र मोदी को पहली बार घबराया हुआ मैंने देखा संसद में। डर लगे तो गाना गा वाली जैसी कहावत, जैसे वो जो हाथ वाथ हिला के और पूरा मैं मैं वैसे तो नरेंद्र मोदी जी को सुनना पसंद नहीं करता क्योंकि वो कोई रैशनल बोलते नहीं है, उनका बोलना पूरा कि इरैशनल और पूरा मुद्दे छोड़कर इतिहास भूगोल किसी का भी कोई इतना इग्नोरेंट प्रधानमंत्री मैंने अपने देश के इतिहास में नहीं देखा, इसलिए मैं उनको सुनना।
जी। लेकिन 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 क्या आपको आप जी।
लेकिन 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 इस बार मैंने नरेंद्र मोदी जी को पेशेंस से सुना, राज्यसभा में भी लोकसभा में भी।
हम्म। लेकिन क्या आपको ये लगा, आपने ये महसूस किया कि संसद में वो बात नहीं दिखी जो बात संसद में आ,
नहीं दिखेगी क्योंकि नरेंद्र मोदी बुरी तरह से डरे हुए थे। नरेंद्र मोदी को अच्छी तरह मालूम है कि अपनी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। हिंडनबर्ग रिपोर्ट जो मैंने खुद देखा है, हिंडनबर्ग रिपोर्ट ने नरेंद्र मोदी और अदानी के रिलेशनशिप, क्योंकि 1988 में गौतम अदानी नाम के आदमी ने, जिसकी 60 साल की उम्र है, 24 जून उन्नीस सौ छियासठ का जन्म है गौतम अदानी का, और गौतम अदानी का साम्राज्य आठ साल के भीतर का, नौ साल के भीतर का बेतहाशा बढ़ा है, जो विश्व के औद्योगिक इतिहास का ये सबसे रिकॉर्ड ब्रेक बढ़ोतरी है, जिसको सूजन बोलते हैं ना हम डॉक्टर की भाषा में, ये औद्योगिक विकास नहीं है। हम टाटा बिरला पैदा हुए तब से सुन रहे, सौ साल से भी ऊपर ये दोनों उद्योगपतियों की उम्र है और इनका साम्राज्य भी है, इनके भी देश विदेश में भी कारखाने हैं। लेकिन ये बंदा 1988 में अपने आप को रजिस्टर करता है अहमदाबाद के स्टॉक में। 1988 में रजिस्टर की हुई जो उद्योग या जो इकाई है वो 2023 में विश्व के तीन नंबर पे चली जाती है, एशिया के पहले नंबर पे चली जाती है और भारत के सबको पीछे छोड़ के चली जाती है। मैं आवाज़ इंडिया के बहाने इतनी सी बात की इंक्वायरी करने की मांग करता हूँ। नरेंद्र मोदी को जो आज पसीना आ रहा है, नरेंद्र मोदी जो अबनॉर्मल ढंग से मेरे पीछे 140 करोड़ आबादी, बिल्कुल झूठ। नरेंद्र मोदी आप जिस गुजरात की बात कर रहे हैं उस गुजरात से नरेंद्र मोदी ने दिखा दिया है कि वो एक कम्युनल रेसिस्ट जातिवादी लीडर है। हिटलर ने जिस ढंग से जर्मनी में आज से 90 साल पहले एक पर्टिकुलर प्रोग्राम, प्रोग्राम नहीं pogrom, P O G R A O M, program, ये करने का कार्यक्रम करने वाला आदमी के साथ 140 करोड़ की आबादी जिंदगी में नहीं जा सकती। ये मैंने गुजरात में जाके पचासों जगह सभाओं में बोला है। नरेंद्र मोदी को 140 करोड़ की आबादी का सपोर्ट मिलना असंभव है, वो कुछ भी कर ले, क्योंकि आप बंदूक की नली के ऊपर आप लाठी कर, वो बहुमत तो क्रिकेट में जैसा एक रन से भी चुन के जीत के आना वाली जैसी बात हो जाती है, ऐसी ये तो खेल वाली बात हो गई।
लेकिन बहुमत तो है। हम्म हम्म।
हिटलर भी, मुसोलिनी भी डूमा में और वहाँ की पार्लियामेंट में चुन के गए थे, वो कोई बंदूक की नली पे नहीं गए थे, इसलिए ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
मतलब मतलब इतिहास यही रहा है कि लोग चुन कर गए हैं।
नहीं नहीं, ये हमारी जिस संसद में डॉक्टर आम्बेडकर को तीन तीन बार पराजित होना पड़ता, वो संसदीय राजनीति की मर्यादा क्या है ये मुझे अलग से बताने की जरूरत नहीं है। ये संसद में किस ढंग से क्या क्या करके लोग चुन के जाते हैं और उसके लिए कौन कौन से और समीकरण लगते हैं, अपना वो विषय नहीं है। वर्तमान संसदीय राजनीति का स्वरूप पे अगर मैं बोलूँगा ना तो कई संसदों को दिखाने के लिए मुंह नहीं रहेगा। ग्राम पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक बोलता हूँ मैं। आज की तारीख में डॉक्टर अंबेडकर वैसे भी अपने जीवन में तीन बार हारे, लेकिन मैं तो गांधी का भी नाम लेता हूँ, मैं जयप्रकाश का भी नाम लेता हूँ। और आज की तारीख में मैं किसी भी राष्ट्रीय नेता को अगर आज की चुनाव प्रणाली में वो आके खड़ा होता है, वो डिपॉजिट भी बचा पाएगा कि मुझे डाउट है। ये संसदीय राजनीति का तकाजा है, इसमें जात, इसमें धर्म, ये लोकतंत्र का चेहरा बहुत दोषपूर्ण है, जिससे बाबा साहब खुद संतुष्ट नहीं थे।
तो तो ये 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 लोकतंत्र का कौन सा चेहरा है?
बाबा साहब अकाल मृत्यु के शिकार हो गए। वो अगर जीवित होते तो इन्होंने बाकायदा इस संसदीय राजनीति का और ज़्यादा सुधार करने की कोशिश की होती, इसीलिए अपने पार्टी को उन्होंने रिपब्लिकन पार्टी ऑफ़ इंडिया ना, रिपब्लिक, री, जनता का पार्टी। तो इस हिसाब से जनता पार्टी बाद में पैदा हुई 1977 में, लेकिन बाबा साहब ने इसकी नींव आज़ादी के तुरंत बाद डाल दी थी। इसलिए भारतीय जनतंत्र की मर्यादाएँ जहाँ पर इंदिरा गांधी भी चुन की गई है, जहाँ पर कई तरह के लोग मुख्यमंत्री भी बनते हैं, प्रधानमंत्री भी बनते हैं, और वर्तमान प्रधानमंत्री इसका मूर्तिमंत रूप है। वर्तमान प्रधानमंत्री हमारे संविधान के विपरीत, जो संविधान में धर्मनिरपेक्ष, जो संविधान में जनतांत्रिक, जिस संविधान में सबको लेकर साथ में चलने की शपथ का प्रावधान है, ये मुख्यमंत्री के भी तौर पे लेनी पड़ती है, प्रधानमंत्री के तौर पर तो लेनी ही पड़ती है। लेकिन इनका ब्लंट वायलेशन करने वाला इस देश का अगर कोई नेता अगर होगा तो आज की तारीख में नरेंद्र मोदी नंबर वन पे है।
लेकिन इसके पीछे की वजह क्या मानते हैं? क्योंकि संसद में एक ऐसा विषय जो हिंडनबर्ग की रिपोर्ट जिस पर पूरी दुनिया में प्रतिक्रियाएँ होती है, जिस पर भारत का विपक्ष ये संसद में सवाल पूछता है सरकार से, और वो जो पूछा जाता है उसे भी संसद की कार्यप्रणाली से उसको बाहर लिखा जाता है, उसको बाहर रखा जाता है, लेकिन संसद में सरकार इसका जवाब नहीं देती।
देखिए, संसद में
तो ये ये जो ये जो पूरी स्थिति है, इस स्थिति को आप कैसा देखते हैं?
मैं ये देख रहा हूँ कि संसद बन के आज कम से कम सत्तर साल से ऊपर हो गए।
जी।
इस संसद में मधु लिमये नाम की जिनकी शताब्दी भी चल रही है, एकमात्र संसद थे। और ये इंदिरा जी ने खुद कहा है वसंत साठे जी को, और वसंत साठे ने मुझे रवि भवन में एक दिन गपशप में खुद कहा कि सुरेश, मुझे इंदिरा जी ने एक बार बोला 1977 में कि अकेले मधु लिमये ऐसे ऐसे मुद्दों के ऊपर संसद को दिन दिन भर ठप कर देते हैं नियमों के तहत, चिल्ला के या कुछ हंगामा करके नहीं। मुंदड़ा उस समय के बहुत सारे ऐसे आर्थिक गैर व्यवहार के प्रकरण है। धर्मा तेजा एक शिपिंग कॉरपोरेशन थी एक, धर्मा तेजा नाम के आदमी के जैसा ये है ना अदानी, उसी ढंग का। अदानी भी आजकल पोर्ट में आया है, आपको पता है क्या? आठ से सात पोर्ट उसके कब्जे में नरेंद्र मोदी सत्ता में आने के बाद से दिए गए हैं, और एयरपोर्ट भी दुनिया भर के।
हम्म।
तो इस ढंग का ये उद्योगपति, तो वैसे ऐसे उद्योगपति और भी समय में अलग अलग कारणों से बने हुए, लेकिन उनके ऊपर नकेल कसने के लिए संसद में मधु लिमये जैसे अकेले अकेले आदमी ने संसद को बंद करने का और संसद को ठप करने का भी इतिहास है। लेकिन वर्तमान प्रधानमंत्री और उनके साथ में संसद के जो भी पीठासीन अध्यक्ष होते हैं वो भी आज की तारीख में ये सब दिखावा है।
पहले कभी संसद का जो पीठासीन अध्यक्ष होता था वो स्वतंत्र होता था, वो कई बार प्रधानमंत्री के दबाव में नहीं आता था। कभी राष्ट्रपति भी ऐसे होते थे कि जो जांबाज होते थे, जो वो इतिहास वो अलग है, जैल सिंह से लेकर राजन बाबू तक के मैं गिना सकता हूँ नाम। लेकिन वर्तमान तारीख में ऐसे ऐसे लोगों को उन पदों पे बिठाने की इन्होंने पूरी व्यवस्था की है, जो हिटलर ने भी की थी। हिटलर ने अपने समय में इसी ढंग से कठपुतलियों जैसे लोग रखे थे, जिनके द्वारा उसने अपना सो कॉल्ड ड्यूमा का तमाशा दुनिया को दिखाया। आज की तारीख में मुझे हूबहू जर्मनी का वो जो मॉडल है, बिल्कुल मैंने लिखा भी है।
क्या क्या ये उसका प्रतिबिंब मानते हैं आप?
2014 में जब इन्होंने ओथ ली, मेरा आर्टिकल है the the starting of Indian fascism edition, Indian edition of fascism, मेरा आर्टिकल है, पब्लिक डोमेन में मौजूद है। तो इसलिए फाशिज्म की शुरुआत सोलह या पंद्रह मई 2014 में हो चुकी थी, तो और होने वाली थी, क्योंकि जिस ढंग से इन्होंने पूरा चुनाव का, और यही अदानी, गौतम अदानी ने 400 से 500 सभाएं करने के लिए नरेंद्र मोदी को अगर उस समय अपना प्राइवेट जेट नहीं दिया होता तो ये भी दिन आपको देखने को नहीं मिले होते। नरेंद्र मोदी को आज की तारीख में सत्ता के पायदान में पहुंचाने के लिए अगर सबसे बड़ा कारक तत्व है तो गौतम अदानी है। कम से कम 400 से ऊपर सभाएं भारत के इतिहास में करने का किसी एक पार्टी का नेता का वो तभी कर सके, एक जेट, उस जेट में पेट्रोल किसका गिरता था, वो जेट किस कंडीशन में इनको दिया गया, उस जेट का पेमेंट कौन किया है, और उसके अलावा जेट खाली नहीं दिया है, बेतहाशा पैसा भी दिया गया है। मैं तो आज इस बहाने डिमांड करूंगा, क्योंकि ये बंदा जो आज इतना बड़ा धन्ना सेठ बन चुका है विश्व के इतिहास का, ये अजीबोगरीब रिकॉर्ड है। रॉकफेलर, फोर्ड, बहुत बड़े बड़े नाम है विश्व के, लेकिन गौतम अदानी एक अजीबोगरीब ऐसा किस्सा है। देखिए, अंबानी के ऊपर सिलिकॉन टाइकून करके एक किताब है, उन्होंने वो जो पॉलिस्टर किंग करके एक ऑस्ट्रेलियन पत्रकार ने लिखी है। वैसे ही गौतम अदानी के भी बारे में कोई किताब जरूर लिखी जा रही होगी, क्योंकि दुनिया में कोई लोगों की कमी नहीं है। और हिंडनबर्ग रिपोर्ट ये भी एक तरह की एक किताब भी कहा तो भी चलेगा। दो साल से हिंडनबर्ग ने, हिंडनबर्ग नाम का कोई आदमी नहीं है, हिंडनबर्ग वो आदमी था जिसने हिटलर को शपथ दी थी चांसलर की। वो जर्मनी का सर्वे सर्वा था, उसने हिटलर को 30 जनवरी 1930 को चांसलर की शपथ दी थी। वो हिंडनबर्ग, हिंडनबर्ग नाम का अमेरिका में कोई आदमी नहीं है। वो जो शेयर बाजार का एजेंट है उसने जानबूझ के हिंडनबर्ग नाम लिया। ये भी एक कहानी इस बहाने AWAAZ INDIA के प्रेक्षकों को मैं बता दूं, हिंडनबर्ग जानबूझ के नाम दिया है कि वो ऐसा नाम है कि जो हिंडनबर्ग सेकंड वर्ल्ड वॉर में जर्मनी की सेना का प्रमुख था और हिटलर उसके सामने एक जवान था जिसको जर्मनी में कॉर्पोरल बोलते। उस हिंडनबर्ग को दिन ये आए कि हिटलर जैसे आदमी को शपथ देनी पड़ी। इसलिए ये नाम में भी बहुत बड़ा व्यंग छिपा हुआ है, ये साधारण नाम नहीं है, ये हिस्टोरिकल नाम है।
हम्म हम्म। जी।
तो उस हिंडनबर्ग रिपोर्ट जो अमेरिकन एक शेयर एजेंट है, एक लड़का है, हार्डली पचास बिलो फिफ्टी है, उसने ऐसे आठ से नौ रिपोर्ट पब्लिश की है। ये अकेला नहीं है, इसके पहले उन्होंने ऐसे आठ से नौ लोगों को चेक करने का काम किया है। जो सबसे गंभीर संगीन बात, शेयर बाजारों के नकली कीमतें बढ़ाई गई है, जिसमें सेबी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंट्रोल है। सेबी आपके हमारे जेब के पैसों से उनके तनख्वाह दी जाती है। मैं आज आवाज़ इंडिया के बहाने सीधा सीधा आरोप करूंगा सेबी के ऊपर। सेबी क्या कर रही थी? अरे पाँच दस लाख रुपए के लिए किसी के घर पे आप रेट डाल देते हो, दुनिया भर के कप्पन से लेके क्या क्या तरह के लोग आप हजारों सड़ा रहे हो, और आपको ये आदमी आपके नाक के नीचे क्या क्या कर रहा था, शेयर के दाम कैसे ऊपर नीचे हो रहे थे, कैसा अंगूठा बता रहा था, किस किस ढंग से कौन कौन से पोर्ट खरीद रहा था, क्या क्या व्यारे न्यारे कर रहा था। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से लेके LIC से लेके पंजाब नेशनल बैंक से लेके बैंक ऑफ बड़ौदा से लेके कौन सी शर्तों पे इसको कर्जा दिए जाते थे। आप और हम एक मामूली से कैमरा खरीदने के लिए भी कर्जा लेने जाएंगे तो पचास फॉर्म आपको भरने पड़ते हैं। एक घर के लिए कर्जा लेने जाते तो आपको कितनी सारी सिग्नेचर करनी पड़ती है और कितने चेक एंड बैलेंस होते हैं।
तो इसके इसमें इसमें इस इसमें किसकी शह मानते हैं आप?
इसमें सीधी सीधी शय है हमारे देश के बैंकों को कंट्रोल करने वाला, क्योंकि एक बैंक मैनेजर की हैसियत नहीं है कि इतने करोड़ रुपए का कर्जा किसी को दे सके, वो सिर्फ बोर्ड ऑफ ट्रस्टी करते हैं। और ये जो मैं समस्त बैंकों के बोर्ड ऑफ ट्रस्टियों की भी कटघरे में खड़े करने की मांग करता हूँ। ये बोर्ड ऑफ ट्रस्टी फुकट में काम नहीं करते, इनको बेतहाशा तनख्वाह और बेतहाशा इनको ये दिए जाते हैं भत्ते। ये सब क्या कर रहे थे? हमारे देश के आम आदमी के बेचारे के मेहनत के पसीने के पैसे बैंक में वो एफडी बना के वो दुनिया भर के अलग अलग कामों में डालता ताकि उसको बुढ़ापे में LIC जीवन बीमा जिसका नाम है, काय का जीवन बीमा, वो तो मृत्यु बीमा बन गया है। हजारों हजारों करोड़ रुपए आप उठा के किसको पूछ के दिया आपने? इस ढंग से हमारे जो सार्वजनिक प्रतिष्ठान है उनके पैसों को चूना लगाया है। बाकी और क्या उठाया उसने शेयर मार्केट में, क्या क्या बोल बोल के, वो और अलग बात
लेकिन इस इस पर तो संसद में ना सरकार ने बातचीत की,
है। सरकार के खुद के पैर उसमें दबे हुए हैं।
नहीं तो फिर इस, इसका इसका उपचार क्या देखते हैं आप?
इसका उपचार वर्तमान सरकार की तरफ से तो मैं इंक्वायरी की मैं मांग करने की गलती बिल्कुल नहीं करूंगा, मैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की मांग करूंगा। जैसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर की एक कंपनी ने, हिंडनबर्ग ने ये सब पूरा बाहर लाया है, उसी ढंग से मैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की ही इंक्वायरी की बात हो सकती है। मेरा भारत की किसी भी एजेंसी पे विश्वास नहीं।
आप बने रहिएगा आवाज इंडिया के साथ, प्रोग्राम आगे भी जारी है।